Morning viewers, welcome to back our channel. आज मैं लेकर आई हूँ ना बहुत ही कमाल की टिप जो आज से पहले आपने नहीं देखी होगी। तो वीडियो बहुत ही यूजफुल है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। पहला यूजफुल टिप मेरा किचन सिंक को लेके है। हमने किचन में खाना बना लिया है, Kitchen clean कर लिया है, उसके बाद भी ना कुछ ना कुछ बर्तन आते ही रहते हैं। घर में छोटे बच्चे हैं तो दूध की बोतल, पानी के ग्लास, जूस के ग्लास या बाद में हमारे किसी ने खाना खाया है तो उनकी प्लेट्स। अब बार बार बर्तन क्लीन करना आसान नहीं होता, तो एक बार इसे एक पानी से आप क्लीन करके रख दें। जब आप शाम के बर्तन क्लीन करेंगे तो एक साथ इन्हें क्लीन कर लीजिएगा। अगला यूजफुल ट्रिक मेरा तकिए के कवर को लेके है। हमारे घर में ऐसे तकिए के कवर ज़रूर होते हैं जिनका हम अभी यूज़ नहीं कर रहे हैं या बहुत ज़्यादा पुराने हो जाते हैं तो हम इन्हें रखे रहते हैं या फिर ऐसे ही पड़े रहते हैं, पर इनका आप यूज़ ले सकते हैं। अगर आप ध्यान से तकिए के कवर को देखेंगे तो आप इसमें देखेंगे एक पॉकेट जैसा होता है। इसमें आप अपने घर में रखी हुई साड़ियों को रख सकते हैं, यानी हर उस कपड़े को रख सकते हैं जिसमें आपको ऐसा लगता है कि कभी कभार हम यूज़ करते हैं, उन कपड़ों को आप इन तकिए के कवर में आराम से कवर करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होंगे। और दूसरा तरीका मैं आपको बताना चाहूँगी, कोई भी ऐसा मोटा कपड़ा या टावल आप ज़रूर ले लें जो इसके अंदर आप एक लेयर बना सके, इससे ये और मोटा हो जाएगा। मेरे पास जो फिलहाल में तकिए का कवर है ये काफ़ी ज़्यादा मोटा है, बेडशीट के साथ आया हुआ था। बेडशीट ठीक है पर तकिए का कवर ख़राब हो चुका है। तो आज इस तकिए की कवर का हम यूज़ करने वाले हैं किचन में। तो मेरे पास जो फ़िलहाल में तकिए का कवर है वो बहुत ज़्यादा मोटा है, यानी कि ये जो तकिए का कवर है काफ़ी सारा पानी अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेगा, इसलिए मैंने इसके अंदर कुछ नहीं लगाया। अगर आप चाहते हैं तो कोई पॉली बैग भी इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। हम इसका यूज़ कर सकते हैं किचन में जो हमारे बर्तन क्लीन होते हैं उनके पानी सुखाने के लिए। जैसे कि हम बर्तन क्लीन करते हैं उसके बाद में इन बर्तनों को रखते हैं, इससे क्या होता है इसके अंदर का बहुत सारा पानी निकलता है, जिसकी वजह से ये किचन सिंक का जो एरिया है यहाँ पर पानी के दाग भी आते हैं और उसके बाद में फिर से हमें इसकी Cleaning करनी होती है। बर्तन धोने के बाद आप इस तकिए की कवर के ऊपर बर्तनों को रखिए, इसका जितना एक्स्ट्रा पानी है वो ये तकिए का कवर अच्छे से अपने में ऑब्जर्व कर लेगा। उसके बाद आप इन बर्तनों को उठा के बर्तन जाली में या जिस रेक में आप इन्हें रखते हैं रख दीजिएगा। आप इस तरीके से भी तकिए के कवर का यूज़ कर सकते हैं। अगला यूजफुल ट्रिक आपको बहुत ही यूज़ आने वाला है, क्योंकि हमारे घर में जो विनेगर होता है जो चाइनीज़ खाने में डाला जाता है, इसका यूज़ करने वाले हैं हम कोलगेट के साथ। तो यहाँ पर हम एक बहुत अच्छा Cleaning लिक्विड बना के रेडी करने वाले हैं जो आपके हर तरह की Cleaning में आपकी मदद करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक बाउल। हर चीज़ का एक मेज़रमेंट होता है, तो यहाँ पे भी आपको जो वाइट विनेगर है वो एक मेज़रमेंट से ही लेना है। तो लगभग दो कप इतना मैंने यहाँ पर वाइट विनेगर लिया है, तो मेज़रमेंट से ही हमने लेना है। अगर आप कम ज़्यादा करेंगे तो ये अच्छे से Cleaning का काम नहीं करेगी। उसके बाद में हमने लिया है कोलगेट। अगर आप यहाँ भी मेज़रमेंट पूछे तो मैं कहूँगी एक चम्मच इतना, या अंदाजे से आप चार बार जितना कोलगेट लेते हैं उतना आपने एक बार में ले लेना है। और ये हमने वाइट विनेगर में ऐड करना है। ये विनेगर में ऐड करने के बाद यहाँ पर हम कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे तो वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करना है। तो यहाँ मैंने कोलगेट ले लिया है। इसके बाद में हम यहाँ चम्मच भर नमक ऐड करेंगे। नमक बहुत अच्छा Cleaning एजेंट होता है। हर तरह की सरफेस को क्लीन करने के लिए ये सबसे बेस्ट होता है। हर तरह के बैक्टीरिया को भी फिनिश करता है और ये जो कोलगेट है, ये हर तरह की सरफेस को चमकाता है। तो आपने ये लिक्विड बना के रेडी कर लेना है। किसी भी स्प्रे बोतल में आप इसे भर लीजिए। इसके बाद में इसे यूज़ करने से पहले शेक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि जो कोलगेट होता है वो सरफेस में बैठ जाता है। तो जब भी आप इस बोतल को यूज़ करते हैं तो अच्छे से शेक करना है। शेक करने से बहुत अच्छे से ये सॉल्यूशन आपस में घुल जाएगा। इसके बाद में हम इससे क्लीन क्या करने वाले हैं, तो हमारे घर में ये जो किचन सिंक होते हैं, आप इसे कितना भी क्लीन कर लीजिए, इसमें पानी के जो हार्ड दाग होते हैं, हार्ड स्टैन होते हैं, वो आ ही जाते हैं। तो इसको क्लीन करने के लिए ये लिक्विड सबसे बेस्ट है। जो किचन सिंक है वो भी अच्छे से क्लीन हो जाएगा, शाइन अलग आएगी। और आपके घर का कोई ऐसा बर्तन जो आपको ऐसा लगता है बहुत ज़्यादा डल हो चुका है या उसकी शाइन ख़त्म हो गई है, कुकर हो सकता है, कढ़ाई हो सकता है या ऐसी कोई स्टील की प्लेट जिसकी शाइन ख़त्म हो चुकी है, उसको क्लीन करने के लिए भी ये सॉल्यूशन बेस्ट है। तो अच्छे से आपने हल्के ग्रीन स्क्रब से इसको रब कर देना है, हल्के हल्के हाथों से। इसके बाद में इसे पानी से आप धो लीजिए। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसमें पानी टिकता नहीं है, क्योंकि हमने यूज़ किया है विनेगर, तो जिस भी सरफेस को आप क्लीन करते हैं वहाँ पर पानी रुकेगा ही नहीं, पानी आसानी से बह के निकल जाएगा। अगर आप सिंक क्लीन करने के बाद में कपड़ा नहीं लगाते हैं या कपड़े लगाने का टाइम नहीं होता है, क्योंकि किचन में हमारे हज़ारों काम होते हैं, तब भी ये ट्रिक आपके लिए सबसे बेस्ट है। इसके बाद में वॉश बेसिन होता है, इसको भी क्लीन करने के लिए आप इस लिक्विड का यूज़ कर सकते हैं। वॉश बेसिन में हम हाथ क्लीन करते हैं, ब्रश करते हैं, पर इसकी Cleaning करना भी बहुत ज़रूरी है। तो इस सॉल्यूशन का यूज़ आप टॉयलेट में भी कर सकते हैं, इस तरीके से किचन सिंक में और वॉश बेसिन में। ये एरियाज ऐसे होते हैं जिनको हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, तो इनका क्लीन करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप कोई सा ब्रश ले लीजिए या इसी तरह का कोई स्क्रब ले लीजिए, जितने भी हार्ड स्टैंड है या गंदे दाग है वो बहुत आसानी से क्लीन हो जाएँगे। मुझे ये सॉल्यूशन सबसे बेस्ट लगा है। इनको आप किचन नल के लिए भी यूज़ कर सकते हैं या बाथरूम की जो पानी के नल होते हैं उनके स्टैंड भी निकालने के लिए ये सबसे बेस्ट है। मेरे कहने का साफ मतलब है, अगर पानी के हार्ड वाटर वाले स्टैंड आ जाते हैं तो उसको क्लीन करने के लिए ये बेस्ट सॉल्यूशन है, इसका आप यूज़ कीजिए। और इस बोतल को ना एक बार बना के आप ज़रूर अपने घर में रखिए। आई होप ट्रिक आपको पसंद आती है। चलिए बढ़ते हैं अगले यूज़फुल हैक के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास एक प्लांट है और इस प्लांट को रखने की मेरे पास बहुत ज़्यादा दिक्कत है। इसे मैं जहाँ भी रखती हूँ बार-बार इसको साफ़ करने की दिक्कत होती है, क्योंकि जिस भी मैं टाइल्स पे या किसी भी कोने में से रखती हूँ तो इसे हटाना पड़ता है, जिसकी वजह से मुझे बार-बार दिक्कत होती है। तो इसके लिए मैंने एक बेस्ट सॉल्यूशन निकाला है। हमारे घर में ये जो सिलेंडर रखे होते हैं इसका ज़्यादातर हम यूज़ ही नहीं करते हैं, बस आया रखा है, भरा हुआ है तो यूज़ कर लिया, खाली है तो वो किसी कॉर्नर में पड़े रहते हैं। पर इन खाली पड़े हुए सिलेंडर का आप यूज़ ले सकते हैं। बस इसके बेस में या जो इसके नीचे वाला तला है यहाँ पर आपने कुछ लकड़ी के टुकड़े या कुछ भी ऐसा स्टैंड जैसा लगा देना है जिससे कि जो पानी है वो इस सिलेंडर को ख़राब नहीं करे। और ध्यान रखना है अगर सिलेंडर भरा हुआ है तो इस पर आप कोई कटोरी या कोई खाली डिब्बा इस पर ज़रूर लगा दें ताकि इस पर किसी तरह का पानी नहीं जाए। उसके बाद में आप इस गमले को इसके ऊपर रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हमने इसके ऊपर वाले गोल हिस्से का यूज़ किया है, किसी भी कैप पर हमने कुछ वज़न नहीं रखा है। तो आई होप इस तरीके से भी आप सिलेंडर का यूज़ ले सकते हैं और ये किसी भी तरीके से नुकसानदेह नहीं है। अगला यूजफुल ट्रिक यहाँ पर मेरे माइक्रो ओवन को लेके है। तो इस तरह के अप्लायंस ना हमारे घर में ज़रूर होते हैं। जब हमने मार्केट से लेके आते हैं तब तो इसमें बढ़िया से शाइन होती है, पर जैसे जैसे हम इसको यूज़ करते हैं इसका शाइन ख़त्म हो जाता है। तो इसको क्लीन करने के लिए मैं एक ट्रिक आपको बताती हूँ। तो बहुत कम सा पानी हमने किचन टॉवल के ऊपर लेना है। इसके बाद में कोई सा भी हेयर ऑयल आपने लेना है, चार से पाँच बूंद, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। इसे डस्टर पर डालने के बाद हमारा जो एक कपड़ा है ये रेडी हो चुका है। तो अच्छे से इसको मिला लेना है, यानी कि हमने जो किचन टॉवेल या किचन डस्टर जो भी आपने लिया है वो बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए, इतना तो बिल्कुल नहीं कि इससे किसी तरह के अप्लायंस को नुकसान हो। तो बहुत कम सा मैंने पानी लिया है, कुछ बूंद मैंने ऑयल लिया है और जो ये इस तरह के अप्लायंस होते हैं जो स्पेशली इलेक्ट्रॉनिक के होते हैं इसको आप क्लीन कर सकते हैं। इससे इनकी शाइन भी आ जाती है और इन्हें किसी तरह का नुकसान भी नहीं होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने माइक्रो ओवन के ऊपर ही करके दिखाया है क्योंकि ये टच स्क्रीन वाला है तो इसमें बहुत ज़्यादा ना निशान आ जाते हैं कभी-कभी, जिसकी वजह से ये वर्क नहीं करता है और इस हिस्से को क्लीन करना आसान भी नहीं होता है। गीले कपड़े से तो बिल्कुल नहीं कर सकते क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक सामान है। तो इस तरीके से ऑयल के दो चार बूंद, कुछ पानी की बूंदों से आप इन अप्लायंस को क्लीन कर सकते हैं। ये आप प्रेस में भी कर सकते हैं, टीवी के ऊपर भी कर सकते हैं, इस तरीके से माइक्रो ओवन पे, मिक्सर के ऊपर। इस तरह के अप्लायंस के लिए आप ये ट्रिक यूज़ कर सकते हैं, किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होता है और इनकी शाइन भी बढ़िया से आ जाती है। आई होप ये तेल वाला ट्रिक आपको पसंद आता है और आप इस तरीके से इन अप्लायंस को क्लीन करके ज़रूर देखेंगे। फ्रिज में ज़रूर करके देखिएगा क्योंकि फ्रिज को हम डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, स्पेशल उसके हैंडल और बाहर वाले साइड को क्लीन करने के लिए इस ट्रिक का आप यूज़ कर सकते हैं। इसी कपड़े का आप इनसाइड भी क्लीन कर सकते हैं। माइक्रोवेव की जो अंदर वाला हिस्सा होता है इसको क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। जब भी आप कुछ बेक करते हैं तो इसको एक बार ज़रूर वाइप किया करें। अगर कुछ भी फूड पार्टिकल रहता है तो नेक्स्ट टाइम जब आप कुछ भी इसमें बेक करते हैं तो उसकी स्मेल आने लग जाती है, जिसकी वजह से जो भी हम बेक कर रहे हैं उसमें भी खाने की स्मेल भर जाती है। तो हमेशा जब आप इसका यूज़ कर लें एक बार ज़रूर वाइप करें।